हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel CrazyGyaan पर। दोस्तों आज की शो में आप सभी को एक ऐसे trick के बारे में बताने जा रहा हूं, एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जिस एप्लीकेशन को दोस्तों आप अपने फोन में डाउनलोड जरूर से कर लीजिएगा। दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को अपने फोन में डाउनलोड कर लेते हैं ना, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना व्हाट्सएप चलाने में काफी ज्यादा मजा आएगा। दोस्तों आप सभी अपने फोन में व्हाट्सएप का जरूर से यूज करते होंगे। जो भी दोस्तों स्मार्टफोन का यूज करते हैं, ऐसे में दोस्तों वो लोग अपने फोन में व्हाट्सएप को जरूर से रखते हैं। अब दोस्तों व्हाट्सएप की मदद से आप अपने फ्रेंड के साथ चैटिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही में दोस्तों आजकल व्हाट्सएप इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि इससे दोस्तों काफी सारे काम भी किए जाने लगे हैं। जैसे दोस्तों हम किसी को यहाँ पर ऑडियो भेज सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं, डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं, फोटोज भेज सकते हैं। तो काफी सारा दोस्तों यहाँ पर हमारा जो काम है वो व्हाट्सएप के जरिए हो जाता है। साथ ही में दोस्तों इसकी मदद से हम अपने दूर बैठे फ्रेंड से काफी आसानी से कनेक्ट होकर बातें भी कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों हमें यूज करने में भी व्हाट्सएप को काफी ज्यादा मजा आता है। इसके अलावा दोस्तों कोई भी ऐसा मैसेंजर एप्लीकेशन नहीं है जिसको दोस्तों हम सबसे ज्यादा अपने फोन में यूज करते हैं, क्योंकि दोस्तों व्हाट्सएप आजकल हर किसी के फोन में होता है और यहाँ पर दोस्तों व्हाट्सएप से कनेक्ट होना काफी ज्यादा आसान है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर आप सोचोगे कि ये सारी बातें तो हमें पता है, इसमें नया क्या है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें नया ये है कि आप सभी को पता होगा कि व्हाट्सएप के अंदर एक ऑप्शन अवेलेबल है, एक फीचर अवेलेबल है, जहां पर दोस्तों आप किसी को मैसेज भेज देते हो और दोस्तों अगर आपको लगता है कि वो मैसेज सही नहीं था या फिर आपको वो मैसेज नहीं भेजना चाहिए था तो आप उस मैसेज को डिलीट भी मार सकते हो। तो ऐसे में दोस्तों आप जिसको मैसेज भेजते हो डिलीट मार देते हो, अब ऐसे में दोस्तों वो मैसेज उसके पास जाता है और उसके पास लिखा हुआ नजर आता है कि this message was deleted. अब ऐसे में वो मैसेज जिसके पास गया, अब वो सोचने लगता है कि भैया इस मैसेज में क्या था, और दोस्तों ऐसे में वो काफी देर सोचता है और परेशान हो जाता है। आप सभी के साथ भी दोस्तों ये समस्या जरूर से होती होगी कि आपको कोई भी मैसेज भेज देता है, उसके बाद उसे डिलीट मार देता है, तो ऐसे में दोस्तों आप भी सोच में पड़ जाते हो। लेकिन दोस्तों आज के शो में आप सभी को एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, एक ऐसे trick के बारे में बता दूंगा जहां पर दोस्तों अगर इस एप्लीकेशन को अपने फोन में आप डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद से दोस्तों अगर आपको कोई भी कोई भी मैसेज भेज के डिलीट मार देता है तो ऐसे में दोस्तों आप उस मैसेज को काफी आसानी से देख सकते हो। तो दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं कौन सी एप्लीकेशन है, तो चलिए मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये रही वो एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को अगर आपको डाउनलोड करना हो तो लिंक मैंने डाल दिया वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। अब इस जैसी दोस्तों ढेरों सारी एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पर देखने को मिल जाएगी, मगर दोस्तों ये एप्लीकेशन बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है और काफी अच्छी तरीके से काम करती है और तो हर टाइम दोस्तों ये एप्लीकेशन आपके फोन में एक्टिव रहती है और काम भी अच्छी तरीके से करती है। अब इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको अपने फोन में ओपन कर लेना है, ठीक है। जहां पर दोस्तों इस एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करेंगे तो वहां पर आपको कुछ परमिशन को अलाउ करना होगा, तो उन परमिशन को आप अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों होगा क्या कि आपको जो भी मैसेज भेजेगा उस मैसेज को डिलीट मार देगा भेजने के बाद, तो वो जो मैसेज होगा वो यहां पर आपको नजर आ जाएगा। तो यहां पर आप टाइम भी देख सकते हैं, साथ में दोस्तों यहां पर आप डेट भी देख सकते हैं कि किस डेट को किस टाइम पे आपको कौन सा मैसेज किसने भेजा था और क्या मैसेज डिलीट मार दिया, ये सारी जानकारी यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर आपको कोई फोटो, वीडियो, ऑडियो, डॉक्यूमेंट कुछ भी भेजने के बाद डिलीट मार देता है तो यहाँ पर आप मीडिया वाले सेक्शन में आके वो सारी चीजें चेक कर सकते हैं। तो काफी प्यारी एप्लीकेशन है, इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, तो यूज जरूर से करिएगा, ये एप्लीकेशन आपके काफी ज्यादा काम में आएगी। Thank you.